विधानसभा चुनाव प्रचार में विपक्ष की पहुंच से काफी आगे निकल चुकी है बीआरएस। अब असली लड़ाई शुरू होने वाली है। अब विरोधियों को कुचलने की दहाड़ सुनाई देगी। सीएम केसीआर विकास के हथियार को लेकर चुनावी रणभूमि में उतरेंगे।
केसीआर की प्रचार रणनीति को अंतिम रूप दे दिया गया है। इस महीने की 15 तारीख को बीआरएस पार्टी के उम्मीदवारों को बी फॉर्म दिए जाएंगे और वे चुनाव प्रचार का पर्चा भरेंगे। राज्य में हुए दो चुनावों में बीआरएस का अभियान हुस्नाबाद निर्वाचन क्षेत्र से शुरू किया गया था। इस बार इसे वहीं से शुरू किया जाएगा। पहले चरण में केसीआर ने 17 दिनों में 42 निर्वाचन क्षेत्रों को कवर करने की जिम्मेदारी ली। 17 दिवसीय कार्यक्रम में वे 9 नवंबर को निर्वाचन क्षेत्रों में नामांकन दाखिल करेंगे और विधानसभाओं में भाग लेंगे। 15 तारीख को हुस्नाबाद सभा से अभियान जोरों पर शुरू होगा। 15 से 18 तक पांच विधानसभा क्षेत्रों में बैठकें होंगी। दशहरा उत्सव के बाद 26 तारीख से अभियान फिर शुरू होगा।
टीएसपीएससी ग्रुप टू परीक्षा फिर से स्थगित कर दी गई है। टीएसपीएससी सचिव अनीता रामचंद्रन ने बयान जारी कर कहा, राज्य में आगामी चुनावों के मद्देनजर 2 और 3 नवंबर को होने वाली ग्रुप टू परीक्षा को अगले साल 6 और 7 जनवरी तक के लिए स्थगित कर दिया गया है।
कलेक्टरों ने टीएसपीएससी को सूचित किया है, वे टीएसपीएससी परीक्षा आयोजित करने के लिए आवश्यक कर्मचारी उपलब्ध नहीं करा पाएंगे क्योंकि नवंबर में चुनाव है। एसपी ने यह भी संदेह व्यक्त किया कि परीक्षा के संचालन के लिए पर्याप्त स्तर की पुलिस उपस्थित रखना मुश्किल होगा क्योंकि पुलिस चुनाव कर्तव्यों में भी व्यस्त रहेगी। इन कारकों को ध्यान में रखते हुए टीएसपीएससी ने परीक्षा स्थगित करने का निर्णय लिया। नौकरी के इच्छुक उम्मीदवार टीएसपीएससी परीक्षा फिर से स्थगित होने से परेशान है। यह बहुत पहले ही स्पष्ट कर दिया गया, चुनाव नवंबर के अंत में या दिसंबर में होंगे, लेकिन वे सवाल उठा रहे हैं वे इतनी जल्दी नवंबर में परीक्षा की तैयारी क्यों कर रहे हैं।
बीआरएस एमएलसी कल्वकुंटला कविता कल चेन्नई का दौरा करेंगी। कविता एबीपी नेटवर्क द्वारा आयोजित द साउदर्न राइजिंग समिट में हिस्सा लेंगी।
कविता 2024 के आम चुनाव में कौन जीतेगा और कौन हारेगा विषय पर चर्चा मंच में भाग लेंगी, जो गुरुवार रात एबीपी चर्चा में कांग्रेस सांसद कीर्ति चिदम्बरम, तमिलनाडु बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष के वह अन्नामलाई भी हिस्सा लेंगी। मशहूर लेखक चेतन भगत इस चर्चा मंच के संयोजक की भूमिका निभाएंगे।
सीएलपी नेता भट्टी विक्रमार्क ने कहा, बीआरएस पुरानी दवा की तरह है, कांग्रेस Telangana में जनता की सरकार बनाने जा रही है। उन्होंने बीआरएस नेताओं पर उस धन और संसाधनों को लूटने का आरोप लगाया।
उन्होंने कहा, लोगों को वितरित किया जाना चाहिए। विधायकों के बाहर चले जाने के डर से केसीआर ने अपने उम्मीदवारों की घोषणा पहले ही कर दी है। उनका कहना है, उनकी पार्टी में जब सब कुछ चल रहा है, प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र के लिए पांच या छह नेता हैं और वे सीटों के लिए प्रतिस्पर्धा कर रहे हैं।
सांसद लक्ष्मण ने कहा, बीजेपी नेता अगर तथ्य बोल रहे हैं तो ऐसे बोल रहे हैं जैसे केटीआर के मुंह से बिना संस्कार निकला हो।
उन्होंने कहा कि वह सीएम नहीं बनने की हताशा में स्तर से आगे जाकर बातें कर रहे हैं। Telangana में बीआरएस विरोधी हवाएं चल रही हैं। उन्होंने कहा कि बीआरएस केंद्र सरकार के साथ सहयोग किए बिना Telangana के विकास में बाधा डाल रही है।
अखिल भारतीय यादव महासभा ग्रेटर हैदराबाद के अध्यक्ष माइल कोल महेंद्र यादव ने अनुरोध किया है, दिवाली के अवसर पर आयोजित होने वाले सदर उत्सव को Telangana राज्य उत्सव के रूप में मान्यता दी जानी चाहिए। उन्होंने इस आशय का पत्र Telangana के सीएम KCR को लिखा है।
मंत्री KTR ने पिछले साल मन्नेगुड़ा में आयोजित यादव आत्मीय सम्मेलन सभा में भाग लिया। उन्होंने उस घोषणा को याद किया। सदर उत्सव को अखिल भारतीय यादव महासभा ग्रेटर हैदराबाद के अध्यक्ष महेंद्र यादव द्वारा राज्य उत्सव के रूप में आयोजित किया जाएगा। उन्होंने सैदाबाद स्थित यादव संगम कार्यालय में मीडिया सम्मेलन में यह बात कही। महेंद्र यादव ने सरकार से इस साल नवंबर में आयोजित होने वाले समारोह के लिए तुरंत जवाब देने और जियो देने का अनुरोध किया।
ओयू में आयोजित सिटीजन यूथ पार्लियामेंट के समापन समारोह में राज्यपाल तमिलिसाई ने दिलचस्प टिप्पणी की है। उन्होंने कहा, युवाओं को राजनीति में आने की जरूरत है। युवा देश के भविष्य को मजबूत स्तंभ है।
मेडिकल कॉलेज में रहते हुए उन्होंने राजनीति में प्रवेश किया। वह एक छात्र नेता हैं। उन्होंने कहा, वह छात्र नेता के तौर पर इस मुकाम तक पहुंचे हैं। देश को युवाओं की बहुत जरूरत है। उन्होंने यह भी याद दिलाया, आजादी की लड़ाई में युवाओं और छात्रों की भूमिका महत्वपूर्ण है। वह शिक्षा क्षेत्र को ऊंच, उच्च प्राथमिकता देंगे। वह स्वामी विवेकानंद को प्रेरणा के रूप में लेना चाहते थे। युवाओं को उनकी किताबें अवश्य पढ़नी चाहिए।
And you are the future leaders. And as I was a medical, Madras Medical College student, I was a student leader. And because of the uh, power and the, I was ignited by the other leaders, we could enter politics. And uh, even though my profession is uh, a physician, physician changing into politics, and a politician changing into governor, and these all because the seed.
Medchal जिला घटकेसर मंडल के चौधरी गुड़ा गांव में मंत्री मल्ला रेड्डी की मौजूदगी में कांग्रेस के कई नेता बीआरएस पार्टी में शामिल हुए। मंत्री ने उन्हें पार्टी अंगवस्त्र ओढ़ाकर स्वागत किया।
congressparty के एमपीटीसी भास्कर रेड्डी एमआरपीएस के नेतृत्व में 200 लोग मंत्री मल्ला रेड्डी की उपस्थिति में बीआरएस पार्टी में शामिल हुए। मंत्री मल्ला रेड्डी ने कहा, सीएम KCR द्वारा किए गए विकास के साथ साथ कई कल्याणकारी योजनाएं शुरू की गई। पार्टी के आकर्षण के कारण कई लोग इसमें शामिल हो रहे हैं। मेडचल निर्वाचन क्षेत्र में उनका कोई मुकाबला नहीं है। उन्होंने कहा, हर पार्टी की पार्टियों में उचित नेता नहीं है।
रंगारेड्डी जिला कलेक्टर हरीश ने उम्मीदवारों को नियमों और विनियमों का पालन करने की सलाह दी। उन्होंने चेतावनी दी, चुनाव नियमों का पालन नहीं करने पर मुकदमा दर्ज कराया जाएगा।
रंगारेड्डी जिला कलेक्टर हरीश ने कहा, यदि चुनाव कोड पचास हजार रुपए से अधिक है तो उचित सबूत होना चाहिए। यह सुझाव दिया गया है। उम्मीदवारों की घोषणा के लिए एमसीसी समिति की अनुमति ली जानी चाहिए। चेकिंग के लिए फ्लाइंग दस्ते की व्यवस्था की जाएगी। पत्रक छापने वालों को धारा 126 का पालन करना होगा। यह सलाह दी जाती है कि route map planning returning officer को पहले ही दे दे। राजनीतिक दलों को पहचान पत्र दिखाना होगा। सरकारी अधिकारियों ने किसी भी पार्टी का पक्ष लेने के खिलाफ चेतावनी दी है। माइक की अनुमति सुबह छह बजे से रात दस बजे तक होनी चाहिए। सरकारी कार्यालयों पर दीवार लेखन न किया जाए। निजी संस्थानों पर अनुमति लेकर दीवार लेखन किया जाए। कलेक्टर ने कहा कि जाति धर्म को भड़काने वाली टिप्पणियां नहीं की जानी चाहिए।
पितृपक्ष में महालया अमावस का बड़ा महत्व है। इसके ज्योतिषीय विधान के बारे में बता रहे हैं जाने माने पंडित प्रभाकर चक्रवर्ती शर्मा।
सबको नमस्कार, मैं आपका पंडित प्रभाकर जकवर शर्मा। महालय पक्ष को पितृपक्ष कहा गया है और महालय पक्ष के अमावास्य को जो है महालय अमावास्य के रूप से बताया गया है। हमारे ज्योतिष शास्त्र के अनुसार आश्वयुज मास के कृष्ण पक्ष पांचमी से लेके आश्वयुज मास के अमावास्य के ये पंद्रह दिन को महालय पक्ष, दक्षिण भारत गणन के अनुसार भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष पांचमी से भाद्रपद मास के अमावास्य तक जो भी ये पंद्रह दिन है, इसको महालय पक्ष पितृपक्ष कहा जाता है। सनातन धर्म हिंदू धर्म के अनुसार देवी देवताओं के पूजा करने से आदमी को जो भी फल मिलता है उससे अधिक गुण फल पितृ देवताओं का कार्य करने से मिलता है। इसलिए हर आदमी को हर अमावस्या और पूर्णिमा के दिन पितृ देवताओं के लिए तर्पण छोड़ना, पितृ देवताओं के लिए दान धर्म करना और जो भी घर में जो गुजर गए हैं वो पितृ देवताओं के लिए विशेष रूप से श्राद्ध कर्म जैसे चीजें करना, जो भी ये कार्य करते हैं उनको पितृ शांति मिलके पितृ श्राप से वो लोग दूर होके घर में सुख और घर में धन की समृद्धि और कोई अनारोग्य ना होके घर में सुख शांति मिलता है। अगर कोई भी व्यक्ति कलयुग और आज के प्रभावों के उनके वृत्ति उद्योग व्यापार के कारण ये अगर कार्य समय के अनुसार नहीं कर पाते हैं, या कोई भी बंदा केदारनाथ जैसे दुर्घटना में, कोरोना जैसे महा-, महामारी जैसे काल में अगर मर जाता है और कब मर गया, किस स्थिति में मर गया वो पता नहीं है, उन सब के लिए महालय पक्ष विशेष रूप से महालय अमावस्या अत्यंत पवित्र दिन है।
चुनाव कार्यक्रम जारी होने के साथ ही टी कांग्रेस अपनी आक्रामकता बढ़ाती जा रही है। नेताओं की भर्ती के साथ साथ उम्मीदवारों की सूची जारी करने पर भी ध्यान केंद्रित किया जा रहा है। इसके साथ ही टिकट की आस लगाए बैठे नेता दूसरी पार्टी में न जाएं, इसके लिए भी शुरू से ही तुष्टिकरण के कदम उठाए गए हैं। उसी के तहत नेताओं के असंतोष को शांत करने के लिए जना रेड्डी की अध्यक्षता में एक चार सदस्यीय समिति का गठन किया गया है।
कांग्रेस ने उन निर्वाचन क्षेत्रों में नेताओं के समन्वय के लिए इस समिति का गठन किया जहां उम्मीदवारों की प्रतिस्पर्धा अधिक है। महिला समिति की पहली बैठक गांधी भवन में हुई, जना रेड्डी की अध्यक्षता में हुई। इस बैठक में समिति के सदस्य ठाकरे, दीपा दास मुंशी और मीनाक्षी नटराजन ने भाग लिया। जिन विधानसभा क्षेत्रों में उम्मीदवारों के चयन में दिक्कतें आ रही हैं, उन पर चर्चा की जा रही है। समिति ने उन निर्वाचन क्षेत्रों में नेताओं को खुश करने पर विचार विमर्श किया जहाँ टिकटों के लिए प्रतिस्पर्धा अधिक थी और उम्मीदवारों के चयन को निष्कर्ष पर पहुंचाया गया।
इस महीने की 19 तारीख को अंबरपेट विधायक कालेरू वेंकटेश के नेतृत्व में म्युनिसिपल ग्राउंड में बतुकम्मा समारोह का आयोजन किया जाएगा। इस संबंधित पोस्टर का विमोचन विधायक कालेरू वेंकटेश ने बागमपेट डिवीजन के सोमसुंदर नगर पार्क में किया।
विधायक कालेरू वेंकटेश ने कहा, बतुकम्मा उत्सव Telangana परंपरा और स्वाभिमान का प्रतीक है। महिलाओं से इस महीने की 19 तारीख को अंबरपेट म्युनिसिपल ग्राउंड में बतुकम्मा समारोह में शामिल होने और इसे सफल बनाने के लिए कहा गया। इस कार्यक्रम में नगर सेवक विजय कुमार गौड़, पद्मा वेंकट रेड्डी समेत कई नेता और महिलाएं शामिल हुई।
भाजपा केंद्रीय जिला उपाध्यक्ष जुतुरु कीर्ति रेड्डी ने आक्रोश व्यक्त करते हुए कहा, जुबली हिल्स विधायक दबंगों को पाल कर खूनी इतिहास रच रहे हैं।
उन्होंने आरोप लगाया, जो लोग विधायक के पीए के रूप में काम करते हैं वे लोगों को बेरहमी से पीट रहे हैं और आतंकित कर रहे हैं। उन्होंने कहा, वे विधायक को देखकर गुस्सा हो रहे हैं और वे विधायक KTR को देखकर यह सब कर रहे हैं। उन्होंने पूछा, वे ऐसे लोगों को बीआरएस टिकट कैसे दे सकते हैं।
मलकाजगिरी कांग्रेस नेताओं ने कांग्रेस छोड़ चुके नंदीकंठी श्रीधर को चेतावनी दी है, वह यह दिखावना बंद करे। उन्होंने कहा, मलकाजगिरी में मैनमपल्ली को जिताने की जिम्मेदारी congressparty के कार्यकर्ताओं पर है, नहीं तो आगे की योजना भगाने की होगी।
congressparty के कार्यकर्ताओं को पैसे का लालच देकर कांग्रेस छोड़ने वाले नंदीकंठी श्रीधर को बुलाने का पार्टी नेताओं ने विरोध किया। मलकाजगिरी में मैनमपल्ली हनुमंतराव को जिताने की जिम्मेदारी कांग्रेस कार्यकर्ताओं पर है। इस मौके पर नंदीकंठी ने श्रीधर की कड़ी आलोचना की। वे अब ऐसे ओछे दिखावे से बचना चाहते हैं।
हैदराबाद के चैतन्यपुरी जंक्शन के पास सड़क पर बड़ा गड्ढा बन गया। एलबी नगर से दिलसुख नगर जाने वाली मुख्य सड़क का हिस्सा अचानक धंस गया है।
सड़क पर करीब दो फीट चौड़ा और चार फीट गहरा गड्ढा हो गया, जिससे वाहन चालक घबरा गए। वाहन चालकों द्वारा गड्ढा देख लेने और सावधानी बरतने से बड़ा हादसा टल गया। सूचना मिलने पर ट्रैफिक पुलिस ने गड्ढे के पास निशान लगा दिया और साइड से वाहन धीरे-धीरे चल रहे थे।
हयात नगर आबकारी पुलिस ने अवैध रूप से गांजा और शराब ले जा रहे दो लोगों को गिरफ्तार किया है। अब्दुल्लापुर मेट के पास दो आरोपियों को हिरासत में लिया गया। दोनों को रंगारेड्डी जिला प्रवर्तन अधिकारियों और हयात नगर एक्साइज पुलिस द्वारा चलाए गए संयुक्त अभियान में पकड़ा गया।
हयात एक्साइज पुलिस और रंगारेड्डी जिला प्रवर्तन अधिकारियों ने अब्दुल्लापुर मेट के पास दो व्यक्तियों को गिरफ्तार किया, जो अवैध रूप से आंध्र प्रदेश राज्य के पाडेरू से कर्नाटक में मरीजुआना और शराब ले जा रहे थे। आरोपियों के पास से आठ दशमलव आठ तीन किलो गांजा, छह बोतल शराब और एक लीटर आईडी शराब बरामद की गई। गिरफ्तार आरोपियों को रिमांड पर भेज दिया गया। हयात नगर आबकारी थाने के सीआई लक्ष्मण गौड़ ने कहा, वे अवैध रूप से एपी, कर्नाटक, छत्तीसगढ़ और ओडिशा से गांजा सप्लाई कर रहे थे।
धोबीघाट वाणीनगर में दुर्लभ दो मुहा सांप ने हड़कंप मचा दिया है। लीड इंडिया स्कूल के करस्पॉन्डेंट सूर्य प्रकाश के घर के बगल में खाली जगह पर दो मुहा सांप रेंग रहा था।
करस्पॉन्डेंट सूर्य प्रकाश ने इस दुर्लभ सांप की पहचान की। उसने चालाकी से इसे पकड़ लिया और आईएस सदन पुलिस स्टेशन ले गया। आईएस सदन इंस्पेक्टर मल्लेश ने वन अधिकारियों को सूचित किया और वे थाने पहुंचे। इंस्पेक्टर मल्लेश की मौजूदगी में सूर्य प्रकाश ने दो मुहा सांप को वन अधिकारियों को सौंपा।
Telangana के विधानसभा चुनावों को लेकर हर राजनीतिक पार्टी गंभीर है और साथ ही सभी पार्टियां चुनावी रणनीति तय करने में लगी है। वहीं कांग्रेस किसी भी कीमत पर राज्य की सत्ता हासिल करना चाहती है। कर्नाटक के बाद वैसे भी कांग्रेस का उत्साह बढ़ गया है और उसको लगता है वह Telangana का किला भी फतेह कर सकती है। तो आइए कांग्रेस की चुनावी रणनीतियों को विस्तार से यहाँ जानते हैं।
सबसे पहले तो यह जानना चाहिए कि Telangana कांग्रेस जिन छह गारंटी योजनाओं को अपना हथियार बता रही है, उन पर आखिर क्या और कैसी बहस चल रही है। Telangana की जनता अगर छह गारंटियों पर विश्वास करती है तो क्या कांग्रेस का सत्ता में आना तय है? इन छह गारंटियों को जनता तक पहुंचाने की आखिर क्या रणनीति है? सबसे बड़ा सवाल तो यही है कि क्या Telangana के लोग congressparty द्वारा जाएंगे? खेती और मजदूरों को बारह हजार दिए जाएंगे। चावल की फसल के पाँच सौ रुपये के बोनस की घोषणा की गई है। गृह ज्योति योजना के माध्यम से प्रत्येक परिवार को दो सौ यूनिट मुफ्त बिजली प्रदान की जाएगी। बेघर लोगों को जमीन और मकान बनाने के लिए पाँच लाख रुपए दिए जाएंगे। इसके अलावा congressparty Telangana आंदोलनकारियों को दो सौ पचास गज घर बनाने के लिए जमीन देना चाहती है। युवा विकास योजना के माध्यम से छात्रों को पाँच लाख रुपए शिक्षा आश्वासन कार्ड, हर मंडल में Telangana इंटरनेशनल स्कूलों की स्थापना, बुजुर्गों, विकलांगों, एकल महिलाओं के लिए चार हजार रुपये का मासिक पेंशन, दस लाख राजीव आरोग्य बीमा को congressparty अपनी छह गारंटी योजना नहीं बल्कि चुनाव जीतने के हथियार होने का दावा कर रही है।
An announcement which will empower my dear sisters of Telangana. Mahalakshmi, Mahalakshmi, which means rupees 2,500 month financial assistance to women. Gas cylinder, gas cylinders at rupees 500. Free travel for women in TSRTC buses across the state. Fulfill the aspirations of the people of Telangana, of my brothers and sisters of Telangana. We are announcing six guarantees, Mahalakshmi being the first one, and we are committed to fulfill, to fulfilling them, each to fulfill each one of them.
लेकिन बीआरएस का आरोप है कि इन योजनाओं को लागू करना इतना आसान नहीं है और कांग्रेस सिर्फ चुनाव जीतने के लिए जनता का लालच दे रही है, हथेली पर चांद दिखा रही है और जब चुनाव जीत जाएगी तो सारे वादे।